जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. I hope so कि आप लोग अच्छे होंगे और अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन तरीके से कर रहे होंगे और सहायक आचार्य बनने के पथ पर आगे बढ़ रहे होंगे। जी हाँ दोस्तों, Jharkhand Sahayak Aacharya Paper 3 का अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो कंप्यूटर से भी जो आपके क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, चाहे बात करें लेवल 1 की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर लेवल 2 की कर रहे हैं, तो दोनों में ही जो है कंप्यूटर के क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो उसी कंप्यूटर का जो है प्रैक्टिस सेट्स नंबर 1 लेकर उपस्थित हूँ और ये सीरीज जो है अभी एग्ज़ाम तक आपकी कंटिन्यू रहेगी। तो अगर आप शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम में अगर अपने प्रैक्टिस को आप करना चाहते हैं, रिवीजन करना चाहते हैं, तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल आपके लिए रहने वाली है। तो बहुत ही कम समय में इस सेट को हम लोग कंप्लीट कर लेंगे, तो बने रहिएगा अंत तक। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि इस तरह की जो वीडियोज़ आप तक जो है उसका नोटिफिकेशन मिल सके। So please subscribe our channel. देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है, मोर्स के नियम के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो मोर्स के नियम जो कहता है, क्या कहता है मोर्स के नियम? तो ये कहता है एक चिप पर ट्रांजिस्टरों की संख्या प्रति वर्ष जो है दोगुनी हो जाएगी, एक चिप की लागत प्रत्येक 2 वर्ष में आधी रह जाएगी। तो इसमें से देखिए कौन सा कथन सही है, ऑप्शन ए बी सी कौन सा सही है? तो यहाँ पे अगर बात करें तो ये आपका ऑप्शन ए जो है सिर्फ सही होगा, यानी दो वाला स्टेटमेंट जो कहा गया है, सेकंड स्टेटमेंट, ये बिल्कुल सही है कि एक चिप की लागत प्रत्येक 2 वर्ष में आधी रह जाएगी, ये कथन सही है, ये कहता है आपका मोर्स के नियम कहता है। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सर्च इंजन का एक मुख्य भाग नहीं है? तो सर्च इंजन का कौन सा जो है एक मुख्य भाग नहीं है, तो ये जो है आपका कॉर्नेल, कॉर्नेल जो है सर्च इंजन का मुख्य भाग नहीं है, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एक डायरेक्ट इनपुट डिवाइस है जिसमें किसी मशीन या डिवाइस द्वारा डेटा सीधे कंप्यूटर में इनपुट किया जाता है? तो इसमें से बताइए कौन सा करेक्ट ऑप्शन होगा आपका। तो इसमें अगर बात करें तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बार कोड स्कैनर, डी आपका करेक्ट हो जाएगा। अधूरे ईमेल को बिना भेजे किस तरह फोल्डर में स्टोरेज किया जा सकता है? तो अधूरे जो ईमेल को बिना भेजे जो है किस तरह फोल्डर में स्टोर रखा जा सकता है, तो बताइए स्पैम के थ्रू, ड्राफ्ट के थ्रू, सेट के थ्रू या फिर ट्रेस के थ्रू। तो ये आपका जो स्टोरेज किया जा सकता है आपका ड्राफ्ट के थ्रू, किसके थ्रू? ड्राफ्ट के थ्रू, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। जब एम एस वर्ड 2010 का कोई डॉक्यूमेंट्स पहले से खुला हो तो नया डॉक्यूमेंट्स खोलने के लिए किस कीबोर्ड शॉर्टकट का उपयोग किया जाता है? तो इसका जो है आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों option B, control plus N का जो है उपयोग किया जाता है, एन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसका उदाहरण क्रिप्टो लॉकर है। तो क्रिप्टो लॉकर जो है किसका उदाहरण है बताइए इसमें से। तो कीडो का, एडवेयर का, रेशम पेयर का, वेयर का या स्पाईवेयर क्या? तो इसका जो है करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, रेशमवेयर का जो है उदाहरण है क्रिप्टोलॉकर। ध्यान रखिएगा, सी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस पोर्ट को माउस पोर्ट भी कहा जाता है? तो किस पोर्ट को माउस पोर्ट भी कहा जाता है? तो ये आपका कहा जाता है पी एस स्लैश टू को कहा जाता है। यहाँ पे जो है आपका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प माइक्रोसॉफ्ट द्वारा निर्मित और विकसित किया गया एक वेब ब्राउज़र है? तो माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा जो यहाँ पे विकसित किया गया वेब ब्राउज़र का नाम क्या है? एज है। एज जो है आपका ये ब्राउज़र है, तो डी आपका करेक्ट हो जाएगा। एम एस वर्ड 2010 प्रोग्राम में प्रोग्राम प्रोग्राफ की लाइन स्पेसिंग यानी लाइन स्पेसिंग के संबंध में निम्नलिखित कथनों में विचार करना है आपको। तो ये आपका कथन दिया हुआ है, देख लें। तो ये आपका कथन है लाइन स्पेसिंग, एक देखिए लाइन स्पेसिंग किसी प्रोग्राम में टेक्स्ट को लाइनों के बीच लंबवत स्पेस का परिणाम निर्धारित करती है। लाइन स्पेसिंग किसी प्रोग्राफ में टेक्स्ट के लाइनों के बीच विकर्वत स्पेस का परिणाम निर्धारित करती है। तो इसमें से कौन सा कथन जो है सही है ये पूछ लिया है। तो बताइए इसमें से कौन सा कथन जो है आपका सही है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा बताइए, मतलब इसमें से स्टेटमेंट कौन सा करेक्ट है। तो स्टेटमेंट की अगर बात करें तो ये आपका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी आपका सिर्फ और सिर्फ पी जो है आपका करेक्ट है, ये वाला। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा।